वेल लक्ष्मण भगवान को मेघनाथ जब शक्ति बाण मारते हैं, तब उन्हें बचाने के लिए हनुमान जी संजीवनी बूटी लेने जाते हैं। और वहाँ पर सभी बूटियाँ चमकीली बिल्कुल एक जैसी होती है, उन्हें कुछ समझ नहीं आता है और इसलिए वो पूरा का पूरा पहाड़ उठा लाते हैं। पर हमारे ADIPURUSH में दिखाया है कि हनुमान जी संजीवनी बूटी को पहचान जाते हैं, पर उन्हें लगता है कि आज एक मूर्छित हुआ है, आगे और भी हो सकते हैं, इसलिए वो पूरा का पूरा पहाड़ उठा कर लाते हैं। और तो और ADIPURUSH में लक्ष्मण जी का इलाज कोई वैद्य नहीं करता है, बल्कि विभीषण की पत्नी लक्ष्मण जी का इलाज करती है। तो वेल ऐसे और भी बहुत सारे चेंजेस है जो ADIPURUSH के मेकर्स ने movie में किए हैं और इसी वजह से आज लोग फ़िल्म का विरोध कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं और क्या क्या वाहियात चेंजेस किए हैं ADIPURUSH के मेकर्स ने फ़िल्म में। तो दूसरा जो चेंज है वो इस वाले सीन में है जब ब्रह्मा जी रावण को वरदान देते हैं। वेल ब्रह्मा जी ने रावण को वरदान दिया था कि कोई भी देवता, गंधर्व, जंगली जानवर, असुर, पक्षी तुम्हारा वध नहीं कर सकता। पर ADIPURUSH के ब्रह्मा जी ने वरदान दिया कि ना दिन में, ना रात में, ना जल में, ना वायु में, ना धरती पर, ना आसमान में, ना किसी देव, ना किसी दानव के हाथे तुम्हारा वध नहीं हो सकता। जो एक्चुअली में उन्होंने थोड़ा बहुत भी सर्च किया होता तो उन्हें पता चलता है कि ये वरदान रावण को नहीं बल्कि सतयुग के हिरण्यकश्यप को मिला था, जिसे विष्णु के चौथे अवतार नरसिंह ने मारा था। एंड अभी तीसरा जो चेंज है वो इस वाले सीन में है जिसमें शूर्पणखा रावण के पास आती है अपने कटे हुए नाक का बदला लेने के लिए। तो शूर्पणखा का जब लक्ष्मण भगवान नाक काटते हैं तब वो पहले उस राज्य के राजा खरदूषण के पास जाती है और राजा खरदूषण के हार जाने के बाद वो रावण के पास जाती है और वो भी भरी सभा में, जहाँ सभी मंत्रीगण इस बात पर अपनी राय रखते हैं। पर ADIPURUSH में शूर्पणखा रावण के पास अकेले में जाती है और वैसे भी इनके मंत्री होते भी कौन, ये कार्टून जैसे दिखने वाले डीमंस जिन्हें बोलना भी नहीं आता। एंड अभी अगला जो चेंज है वो इस वाले सीन में है जिसमें रावण सीता माता को उठाकर ले जाता है। वेल रावण जब सीता माता को ले जाता है तब उसके ले जाने के बाद श्री राम भगवान कुटिया में पहुँचते हैं और फिर वो उन्हें ढूँढने के लिए बाहर निकलते हैं। तब रास्ते में उन्हें घायल जटायु मिलते हैं जो श्री राम भगवान को सारी बात बताते हैं। पर ADIPURUSH में राघव के सामने ही रावण जानकी को ले जाता है एंड राघव उनका पीछा करते हैं और उनकी आँखों के सामने ही जटायु को मार दिया जाता है। मतलब कि राघव को सब कुछ अपने आप पता चलता है, ना कि जटायु उन्हें बताते हैं। एंड अभी अगला जो चेंज है वो इस वाले सीन में है जिसमें श्री राम भगवान माता सबरी से मिलते हैं। वेल रामायण में माता सबरी रोज फूलों से रास्ते को सजाती हैं कि एक दिन श्री राम भगवान इस रास्ते पर ज़रूर आएँगे और श्री राम भगवान आते भी हैं, तब वो उन्हें बेर खिलाती हैं। पर ADIPURUSH में माता सबरी खुद राघव के पास चलकर आती हैं और लक्ष्मण जी बोलते हैं, ए बुढ़िया, वहीं रुक जा वरना तीर मार दूँगा। लिटरली इन्होंने बहुत ही सस्ते नशे करके movie बनाया है। ठीक इसी तरह हनुमान जी जब श्री राम भगवान से पहली बार मिलते हैं तो एक्चुअली में वो नीलगिरी पर्वत पर मिले थे और वहाँ पर उन दोनों के बीच में बात हुई थी। पर ADIPURUSH में हनुमान जी जब पहली बार मिलते हैं तब लक्ष्मण ऐसे ऐसे सवाल पूछते हैं जिन्हें सुनकर आपको हँसी और गुस्सा दोनों आ सकता है। लिटरली व्हाट्सएप के जोक्स और सवालों को उठाकर यहाँ पर रख दिया है। एंड अभी अगला जो चेंज है उसको देखने के बाद आप भी बोलोगे आखिर क्या ज़रूरत थी ये करने की, बाली और सुग्रीव की लड़ाई। वेल रामायण में बाली और सुग्रीव की दो बार लड़ाई हुई थी। पहली बार जब लड़ाई होती है तब दोनों का चेहरा एक जैसा होता है, जिसकी वजह से राम जी पहचान नहीं पाते हैं कि तीर किसको मारना है, इसलिए वो दूसरी बार सुग्रीव को एक माला पहनाकर भेज देते हैं। इतना सिंपल सा स्टोरी था, पर इन्होंने क्या किया है, इस लड़ाई को पूरा का पूरा बॉलीवुड टच दे दिया। वो पहाड़ लोगों के ऊपर गिर रहा है, सुग्रीव उसे पकड़ कर खड़े हैं, पीछे से बाली मार रहे हैं, मतलब क्या है ये। खैर अभी हमारा अगला जो चेंज है वो इस सीन में है जिसमें हनुमान जी को अशोक वाटिका में बंदी बनाकर रावण के पास ले जाते हैं। वेल रामायण में हनुमान जी को भरी सभा में लाते हैं जहाँ पर रावण राजगद्दी पर बैठा होता है और भी बहुत सारे मंत्रीगण भी होते हैं, पर यहाँ पता नहीं कौन से खंडहर में ले जाते हैं जहाँ रावण कुछ तो वेल्डिंग का काम कर रहा है। मतलब ये लंकापति रावण है, कुछ तो इज्जत करो रे उसकी। और माना लंकेश का नहीं किया तो फिर विभीषण तो अच्छे आदमी थे ना, उनका तो कर लेते। रामायण में विभीषण जब श्री राम से मिलते हैं तब वो बाकायदा कुछ मंत्री साथ लेकर जाते हैं और बोलते हैं कि उनका भाई गलत कर रहा है और आप सही हैं इसलिए मैं आपका साथ देने आया हूँ। पर यहाँ तो विभीषण अंधेरी रात में ऐसे आते हैं जैसे कुछ चोरी कर कर आए हो। और तो और विभीषण की पत्नी रावण के मरने के बाद लंका की गद्दी पर कौन बैठेगा उसका षड्यंत्र कर रही होती है। एंड अगला जो चेंज है वो तो और भी ज्यादा वाहियात है। वेल जब श्री राम भगवान समुद्र के सामने ब्रह्मास्त्र लेकर खड़े होते हैं तब समुद्र देवता प्रकट होते हैं और वो बोलते हैं कि मुझे माफ कर दीजिए, मैं तप में व्यस्त था। आपकी सेना में नल और नील नाम के दो भाई हैं, उनके हाथों से फेंके गए पत्थर पानी में डूबेंगे नहीं। और उन्होंने कहा कि आपने जो ब्रह्मास्त्र निकाला है उसे उत्तर दिशा में चला दीजिए, क्योंकि एक बार ब्रह्मास्त्र निकल जाता है तो फिर उसे वापस नहीं रखा जा सकता। पर ADIPURUSH में दिखाते हैं कि समुद्र देवता बोलते हैं कि मेरा नाम लेके पत्थर फेंको, मैं डूबने नहीं दूंगा। और यहाँ ब्रह्मास्त्र का तो कुछ जिक्र नहीं हुआ, राघव ब्रह्मास्त्र को वापस रख लेते हैं। एक्चुअली देखे तो ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक है। एंड अभी अगला जो चेंज है वो इस वाले सीन में है जिसमें लक्ष्मण जी मेघनाथ को मारते हैं। वेल मेघनाथ को वरदान मिला था कि अगर वो युद्ध से पहले एक यज्ञ करता है तो उसकी शक्तियां दोगुनी हो जाएंगी और उसके रथ के घोड़े उसके मन के गति से भागने लगेंगे। तो लक्ष्मण भगवान मेघनाथ को यज्ञ करने से रोकते हैं, लेकिन ADIPURUSH में क्या होता है कि मेघनाथ युद्ध से पहले एक तालाब में स्नान करता है और स्नान करने के बाद उसे कोई मार नहीं सकता, उसे बस पानी के अंदर मारा जा सकता है। तो लक्ष्मण भगवान मेघनाथ को पानी के अंदर चाकू से मारते हैं। और ये चेंज सबसे वाहियात था जो मेकर्स ने किया था, मतलब पूरा का पूरा स्वरूप ही बदल दिया स्टोरी का। एंड अभी अगला जो चेंज है वो है राम और रावण की लड़ाई वाले सीन में। रामायण का ये सबसे ग्लोरी सीन था जब राम और रावण युद्ध करते थे और श्री राम भगवान रावण के नाभि में तीर मार देते हैं जिससे रावण मर जाता है और मरते समय वो श्री राम का नाम लेकर जाता है। पर यहाँ ADIPURUSH में राम और रावण आपस में एक दूसरे से लात घूसों से लड़ाई करते हुए दिखते हैं और बिना विभीषण के बताए ही श्री राम भगवान सीधा नाभि में तीर मार देते हैं और रावण हंसते हुए मरता है। मतलब इमेजिन करके देखो ये कितना बड़ा चेंज है। इन लोगों के मन में जो आया वो दिखाया इन्होंने। लाइक आपने कभी सोचा था कि हनुमान जी और पुष्पक विमान आपस में फाइट करेंगे? यहाँ पर इस वाले सीन में हनुमान जी इस चमगादड़ को मारते हैं। खैर ADIPURUSH तो अब सुधर नहीं सकता है। I hope कि आने वाली फिल्में इन सब बातों का ध्यान जरूर रखे। तो बस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और हाँ, वीडियो बनाने में काफी ज्यादा मेहनत लगी है तो यार वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और हाँ चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड अभी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।